नमस्कार दोस्तों, गुड मॉर्निंग। चाय की चर्चा है ये, और थोड़ा सा रिफ्रेश कर देता हूँ मैं आप लोगों की कि आज आप ट्रेड कैसे कर सकते हैं। देखिए, सबसे पहली जो चीज़ रहेगी वो है कि अगर आपको 30-40 पॉइंट लेने हैं, ठीक है, अगर आपको 30-40 पॉइंट लेने हैं तो वो कहाँ से आप ले सकते हैं, ठीक है। बाय तो इसमें कोई दो राय नहीं है, nineteen thousand four hundred thirty, nineteen thousand four hundred thirty ये लेवल क्रॉस हो तभी बाय कीजिएगा, तो आपको उन्नीस हज़ार चार सौ अस्सी, उन्नीस हज़ार चार सौ नब्बे इसके आसपास आप देख सकते हैं। बट वहाँ पे प्रॉफिट बुक कर लेता है, कर लेना है, क्योंकि नाइनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड और nineteen thousand in fact six hundred, ये नाइनटीन थाउजेंड फोर हंड्रेड से लेके नाइनटीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड एक बहुत बड़ा रेजिस्टेंस का काम करेगा। इस वीक भी किया है, अगले वीक भी करेगा। हाँ, कोई क्लोजिंग 19,500 के ऊपर आ जाती है डेली क्लोजिंग, वो थोड़ा सिनेरियो चेंज कर देगी। तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा आगे आने वाले टाइम में, आगे आने वाले वीक में भी, ठीक है। आज पर्टिकुलर डे की बात करें तो ऊपर का मैं फिर बोल रहा हूँ 30-40 पॉइंट 50 पॉइंट लेके जो संतुष्टि करते हैं उसके लिए 19 जब 1340 ब्रेक होता है तो आपको 19,300 तक के लेवल देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। उन्नीस हज़ार तीन, नाइनटीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड, बट निकल जाइएगा 310, 305 यहीं पे निकल जाइएगा। यहाँ से पक्का बाउंस बैक करेगा ये, जैसे इस प्रकार से आप ये लाइन देख रहे हैं, यहाँ पे आके ज़रूर ऊपर की तरफ जाएगा, ठीक है। फिर आपको 340, 350 मिलता है, इस लाइन को टच करके ऊपर की तरफ 340, 350 ऐसे कुछ मिलता है, तो 380 का एसएल लगा के आप दोबारा शॉर्ट कर सकते हैं, बट वो एक्सपायरी फिर अगली चुन लीजिएगा, ये वाली एक्सपायरी में मत ट्रेड करिएगा, ठीक है। तो Nifty का सीन सिनेरियो फिलहाल यही है, ऊपर 19,430, ठीक है। और आज की डेट में अगर ऊपर से ब्रेक करता हुआ दिखता है आपको 19,340 आज की ही डेट में, तो 310, 300 के टारगेट के लिए आप ट्रेड कर सकते हैं, ठीक है। बट इस लाइन को छू लेता है, ये जो मैंने यहाँ लाइन खींची हुई है 19,300 के नीचे की, और इसके टच होके ऊपर जाता है, अगर इसको टच करके अगर ये ऊपर ट्रेड करने लग जाता है 340, 350, तो वहाँ पे 19,380 का एसएल लगा के, बट वो एक्सपायरी करंट मत रखिएगा, वो एक्सपायरी आपकी आगे की होनी चाहिए। Banknifty की बात करते हैं। Banknifty में देखिए जो यहाँ फॉर्मेशन बन रही है, अब फिलहाल जो इसने कल कंसोलिडेशन किया है वो थोड़ा साइडवेज टू नेगेटिव किया है। कंसोलिडेशन एक अच्छी खासी रैली और साइडवेज टू नेगेटिव, तो ये पूरा जो चीज़ दिखाती है वो क्या दिखाती है कि एक तेज़ी, तो तेज़ी हो सकती है। उस तेज़ी को अगर आपको ट्रेड करना है बिल्कुल सेफ साइड रह के, तो तरीका यही है, ठीक है। इस ट्रेंड लाइन को क्रॉस करें तो यहाँ तक के टारगेट ओपन हो जाते हैं, वो है 45,300। बट बढ़िया तेज़ी आपको रैली जो है आपको ऊपर देखने को मिलेगी, वो तभी देखने को मिलेगी जब 45,350 क्रॉस होगा, 45,350 क्रॉस होगा, ठीक है। तब आपके ऊपर के टारगेट 200, 250, 300 पॉइंट एक्सपायरी वाले दिन आपको मिल सकते हैं। नीचे की तरफ 45,000 टूटेगा तब वो एक्सपायरी वाले ट्रेड आपको मिल सकते हैं, जिसमें क्या है 250 पॉइंट, 300 पॉइंट, 400 पॉइंट का मूव आ गया। तो उनके लिए दो ही लेवल हैं, 45,350 और 45,000, प्योर 45,000, जहाँ से आपको बढ़िया जिसमें माल पचास का डेढ़ सौ, दो सौ होता हुआ दिखता है। अदरवाइज बीच में ट्रेड करना है तो 45,200 क्रॉस हो, बाई कीजिए तीन सौ, तीन सौ पचास, सौ, सवा सौ पॉइंट के लिए। नीचे की तरफ 45,120 के नीचे सस्टेन करता है तो सेल कीजिए 60, 70, 80 पॉइंट। इस प्रकार से अगर आपको लेने हैं और इसी में संतुष्टि आप रखते हैं, क्योंकि देखिए जाएगा ऐसे ही। अगर आप इस रीजन में देखिए, देखिए ये इसको जब इसने तोड़ा यहाँ से 45,000 इस ट्रेंड लाइन को, तो यहाँ तक के ट्रेड मिले, ठीक है। इस लाइन को ये तोड़ेगा ऊपर से नीचे की तरफ, तो आपको यहाँ तक के टारगेट आपको देखने को मिलेंगे 300, 350 के, ठीक है। तो इस यही इस ये जब तक इसके बीच में है, इस एरिया के जब तक बीच में है ये, तब तक ऐसे ही चलेगा, ठीक है। तो संतुष्टि अपनी कर लीजिएगा 70, 80, 90 पॉइंट लेके बैंक Nifty में। बड़ी रेंज वही है 45,350, इसके ऊपर होल्ड होना जरूरी है, नीचे 45,000 इसके नीचे जाना जरूरी है। ऐसा नहीं होता दिखता है, अपने पैसे खराब मत कीजिए, ठीक है। चलिए, thank you very much. Stock पे कुछ दिखेगा मुझे तो मैं टेलीग्राम पे पोस्ट कर दूंगा। टेलीग्राम का लिंक जो है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे आपको मिल जाएगा। Thank you.